हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं बाजार से। तो बाजार में दोस्तों आज फिर हमको धमाकेदार तेज़ी देखने को मिली और फिर आज बाजार ने दोस्तों अपना नया ऑल टाइम हाई कह सकते हैं, बावन हफ्तों का हाई कह सकते हैं, हाई बनाया है करीबन 22,697 का। 22,697 52 वीक हाई आप देख सकते हैं। आज करीबन बाईस हज़ार छः सौ छियासठ पर जाकर 22,666 पर जाकर आपको NIFTY ने क्लोजिंग दी है। करीबन पॉइंट सिक्स एट परसेंट बाजार चलता हुआ नजर आया और ये अपने आप में देखिए एक दमदार मूव हमको देखने को मिला पूरे बाजार के अंदर। और जैसे मैंने कहा कि तेईस हज़ार अब NIFTY बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, ऐसा लगता है कि तेईस हज़ार का लेवल बहुत जल्द बाजार छू सकता है, इस तरह की एक्सपेक्टेशन लग रही है। बिकॉज जिस तरीके से मार्केट्स चल रहे हैं, आज भी देखिए गैप अप ओपनिंग हुई और गैप अप ओपनिंग होने के बाद वो सस्टेन करना बहुत बड़ी बात होती है। बल्कि बाजार देखिए दिन के दौरान सिर्फ आपको मजबूत होता गया, थोड़ी बहुत जरूर मुनाफा वसूली आई, बट वापस से दोस्तों अगर आप बाजार को देखेंगे तो ओवरऑल जो उसका हाई है twenty two six ninety seven का और twenty two six sixty six पर अगर क्लोजिंग दे रहा है तो बाजार अपने दिन के हाइस के करीब जाकर बंद हुआ है। अगर बात करते हैं बैंक NIFTY की, तो करीबन बैंक NIFTY आज ज़रूर थोड़ा सा कम चला, करीबन पॉइंट वन एट परसेंट ही चलता हुआ नजर आया। फोर्टी एट फाइव एटी वन पर जाकर दोस्तों बैंक NIFTY ने अपना क्लोजिंग दिया है। पर यहाँ पर भी अगर आप स्ट्रक्चर देखेंगे तो ऑलमोस्ट सेम है। शुरुआत यहाँ पर ऊपर हुई, यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट हमको जरूर देखने को मिली, बट उसके बाद दिन के दौरान बाजार में ये भी मजबूत हुआ और जैसे देखिए बाजार थोड़ा सा नीचे आया, ये भी काफ़ी तेजी से नीचे आया। तो आज हम कह सकते हैं बैंक NIFTY उतना ज़्यादा प्रभावशाली नहीं था, बट ओवरऑल बैंक NIFTY में भी तेज़ी हमको देखने को मिली। अड़तालीस हज़ार सात सौ सोलह का लेवल बना जो इसका हाई बनता हुआ नजर आया। करीबन इसका भी फिफ्टी टू वीक हाई आज forty two forty eight seven hundred and sixteen का बन चुका है। तो यहाँ पर भी हमको ठीक ठाक आज मूव देखने को मिला, कोई बहुत बड़ी तेजी नहीं और कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं देखने को मिली। देखिए आज जो इंडेक्स बाजार को लीड कर रहे थे उसमें NIFTY ऑटो और NIFTY रियल्टी ये काफ़ी आगे थे। आज NIFTY auto index almost two point one six percent ऊपर जाता हुआ देखने को मिला और कह सकते हैं जिस तरीके से NIFTY ऑटो में तेज़ी देखने को मिली वो अपने आप में काफ़ी फैबुलस थी, बिकॉज आज सारे कंस्टिट्यूएंट्स काफ़ी बढ़िया करते हुए देखने को मिल रहे थे। जो टॉप गेनर्स थे उसमें देखिए Eicher Motors, M N M, Maruti, T V S Motors, Bharat Forge, ये कुछ टॉप गेनर्स हमको देखने को मिले जिनने आज नो डाउट देखिए बाजार में बहुत बड़ी भूमिका निभाई, क्योंकि देखिए यहाँ पर तेज़ी हमको देखने को मिली, इसलिए इस प्रकार का अपमूव आया है पूरे NIFTY ऑटो इंडेक्स में। सारे शेयर ऑलमोस्ट चलते हुए नजर आए, बहुत कम ही दोस्तों यहाँ पर गिरावट थी, सिवाय एम आर एफ के कोई भी बाकी शेयर गिरता हुआ नजर नहीं आया और बाकी सबने आज काफ़ी बढ़िया तेज़ी दिखाई। लेकिन ये सब तो बढ़िया है, बट सबसे बड़ा क्वेश्चन निकल कर आता है, क्या NIFTY इसीलिए तेज़ी दिखा रहा है, क्या ये प्री इलेक्शन रैली है? देखिए प्री इलेक्शन रैली तो ओवरऑल टोटल है, बट अब आपको भी पता है कि देखिए हमारा इलेक्शन काफ़ी नज़दीक है। जिनको नहीं पता है नाइनटीन्थ अप्रैल से फर्स्ट जून के बीच में याद रखिएगा हमारे यहाँ पर वोटिंग होगी और उन्नीस अप्रैल का दिन काफ़ी नज़दीक है। फर्स्ट फेज ऑफ इलेक्शन जो है वो काफ़ी नज़दीक है। नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल से हाँ आपको मतदान होता हुआ देखने को मिलेगा और ये एक जून तक चलेगा, याद रखिएगा एक जून तक आपको मतदान होता हुआ नजर आएगा। सो नो डाउट जैसे मैंने कहा कि इलेक्शंस काफ़ी ज़्यादा पास आपको देखने को मिलेंगे, इलेक्शंस काफ़ी ज़्यादा अब नज़दीक है, तो क्या ये प्री इलेक्शन रैली है? तो इसी पे एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट आई है, इस पर आप देख सकते हैं benchmark stock indices Sensex and Nifty on Monday hit a fresh record high with BSE market cap now almost four lakh crore.
माफ़ी कीजिए, चार लाख करोड़ से भी ज़्यादा का जो मार्केट कैप है आज वो टच किया है। With the BJP led incumbent government at centre seen winning adequate seats to seal a third term, thus raising hopes of policy continuity. A stock market rallying in the run-up elections is not unusual. तो आज क्या कहा गया इस रिपोर्ट में? इस रिपोर्ट में यही कहा गया है कि देखिए जो एक्सपेक्टेशंस है, अब नो डाउट देखिए जो भी पोल निकल कर आ रहे हैं, जो भी देखिए ओपिनियन पोल्स हाल में आ रहे हैं, उसमें ये बताया जा रहा है कि वापस से देखिए बीजेपी को थर्ड टर्म मिल सकता है। अब मिलेगा नहीं मिलेगा ये हमको पता कब चलेगा, ये पता चलेगा चार जुलाई को। ये कितने पोल सटीक बैठते हैं ये हमको चार जुलाई को पता चलेगा। पर एक्सपेक्टेशंस क्या है? एक्सपेक्टेशंस यही है कि यहाँ पर जो करंट इनकम्बेंट गवर्नमेंट है वो आपको वापस लौटती हुई नजर आएगी। एंड इसलिए क्योंकि अब दोस्तों जो फर्स्ट फेज ऑफ इलेक्शंस जो अप्रैल नाइनटीन से स्टार्ट होंगे और एक जून तक चलेंगे, ये काफ़ी ज़्यादा नज़दीक है और समय अब काफ़ी कम हमको देखने को मिलेगा। इसीलिए क्योंकि एक बात हमेशा ध्यान रखिए, जो करंट गवर्नमेंट रहती है अगर उसके लौटने के चांसेस रहते हैं, जो उनके द्वारा पॉलिसी स्टार्ट की गई है वो भी कंटिन्यू रहती है, राइट। क्योंकि जो नई गवर्नमेंट आएगी वो नो डाउट देखिए अपने हिसाब से चलेगी। जो ये वाली गवर्नमेंट थी जब 2014 में ये आए थे तो जो पुरानी स्कीम्स थी ऐसा नहीं होता कि बंद कर दिया जाता है, बट नो डाउट देखिए एडिशनल उनकी जो सोच होती है वो वो लेकर आई जाती है। एग्जैक्टली वैसा ही यहाँ पर होगा कि अगर दोस्तों ये गवर्नमेंट नहीं रहती है तो जो नई अगर गवर्नमेंट निकल कर आएगी तो वो अपने हिसाब से देखिए चीज़ों को चलाएगी। अगर यही रहती है तो जैसी चीज़ें चल रही थी वैसी ही आपको चलती हुई नजर आएगी। और अभी जिस तरीके से दोस्तों यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि जिस तरीके से हमको पूरा भी माहौल देखने को मिल रहा है, ये बात ध्यान रखिएगा 2019 में जब BJP remained in power as expected though with a much stronger showing than predicted, markets remained elevated post the elections but then quickly drop to pre election levels before soaring once again. तो ये पहले भी हुआ है कि पहले आपको दोस्तों बाजार में गिरावट देखने को मिली, सॉरी शुरुआत में तेज़ी देखने को मिली, बट जैसे ही देखिए इलेक्शन के रिजल्ट आ गए तो उसके बाद बाजार फिर नीचे चले गए। तो ये पहले इलेक्शन से काफ़ी समय देखा गया कि ऐसा होता है। मोतीलाल ओसवाल मानते हैं कि जो एक्सपेक्टेशंस है पॉलिटिकल कंटिन्यूटी की after the forthcoming Lok Sabha election 2024 should bolster the overall economic momentum further with a focus on infrastructure, capex, manufacturing and occupying the center stage. तो जैसे देखिए यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस है, सबकी एक्सपेक्टेशंस यही है कि ज़्यादा फोकस इंफ्रास्ट्रक्चर में देखने को मिलेगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर और बढ़ेगा, मैन्युफैक्चरिंग ऑक्यूपाइंग जो है सेंटर कर रही है वो लगातार होगा। तो ये सब चीज़ें हैं, मतलब मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर ज़्यादा फोकस रहेगा, ये सेंटर स्टेज में आ जाएगा, इस तरीके की एक्सपेक्टेशंस है। अब let's see होता क्या है, ये हमको आगे पता चलेगा। बट बाजार में अभी जो तेज़ी हमको देखने को मिल रही है मेनली देखिए आज ग्लोबल संकेत ज़रूर हमारे पक्ष में थे, उसको कोई डिनाई नहीं करेगा, बट ज़रूर देखिए ये भी एक हमारे यहाँ पर सबसे बड़ा इवेंट हम कह सकते हैं हमारी कंट्री का, वो इलेक्शन ही है जो डेफिनेटली अब काफ़ी नज़दीक है। तो ये तो देखिए हमारी लोकल न्यूज़ थी। अब थोड़ी सी इंटरनेशनल न्यूज़ को भी कवर करते हैं। वो क्या है, वो यही है कि अभी जो हमको चलता हुआ देखने को मिल रहा है ईरान और इसराइल के बीच में टेंशन। देखिए ईरान ने क्या वो किया, ईरान ने ये कहा है कि वो रिटेलिएट करेंगे क्योंकि जो इजरायली अटैक हुआ है उनके कंसल्ट कंसुलेट के अंदर जो डमास्कस में है, सो उसके ऊपर ईरान भी अपना वापस से देखिए रिटेलिएशन करेगा। जो स्ट्राइक है वो was part of a pattern of escalated Israeli attacks in Syria since the eruption of the Gaza war last October. तो अपने आप में आप कह सकते हैं कि इसराइल दोस्तों पहले सीरिया पे किया, अब यहाँ पर ईरान में करता हुआ नजर आ रहा है। तो इसके ऊपर लगातार देखिए हम कह सकते हैं कि अब ईरान भी वापस से यहाँ पर रिटेलिएट करने की बात कर रहा है और उनके द्वारा एक बोला गया है कि वो रिटेलिएट करेंगे करेंगे। ये जो अटैक हुए हैं ये ऑफन होते हैं टारगेटेड जो वेयर हाउसेज होते हैं, ट्रक्स में होते हैं, एयरपोर्ट्स में होते हैं, और इजरायली उन उधर ही देखिए एम भी करते हैं। तो नो डाउट देखिए इसके ऊपर अब खबर निकल कर आ रही है कि यहाँ पर वापस से हो सकता है कि अब ईरान अटैक करता हुआ नजर आए, क्योंकि ईरान ने ये कहा है कि वो रिटेलिएट करेंगे जो इसराइल ने उनके ऊपर अटैक किया है उसको लेकर। अब देखते हैं ये क्या टेंशन क्रिएट करता है। बट जैसे मैंने आपको पहले भी इसके बारे में ज़्यादा बातचीत नहीं की इसलिए क्योंकि मुझे लगता था कि इसका कोई बहुत बड़ा असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि जब तक देखिए अभी भी ये बात ध्यान रखिएगा कि हर कंट्री नहीं, कोई भी कंट्री चाहती नहीं कि कोई वॉर हो, बट the thing is कि इनका ज़्यादा असर क्यों नहीं पड़ रहा है, क्योंकि कितना बड़ा ये वॉर हो सकता है इसका कोई भी इसको एक्सपेक्टेशन नहीं है कि ये दो थोड़े बहुत लड़ेंगे वापस से पूरा सही हो जाएगा, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशन है। इसीलिए अगर आप देखेंगे तो मार्केट्स में उसका कोई बहुत बड़ा असर नहीं पड़ा। हाँ, थोड़ा बहुत देखिए ऑयल ऊपर नीचे हुआ उसको कोई डिनाई नहीं करेगा, बट ज़्यादा बड़ा असर पड़ता हुआ नजर नहीं आएगा, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशन है। अब कुछ न्यूज़ की बात करते हैं जो है दोस्तों आधार हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड से लेकर। तो देखिए इनका आईपीओ कंफर्म हो चुका है, सेबी ने अप्रूवल दे दिया। ये बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन है कि दोस्तों सेबी ने, यहाँ पर आप देखिए साफ साफ SEBI approved the IPO of Blackstone backed Aadhar Housing Finance showed the market regulator site on April 8। तो बिल्कुल अब बहुत ही जल्द दोस्तों आपको आधार हाउसिंग फाइनेंस का आईपीओ भी आता हुआ देखने को मिलेगा और 5000 करोड़ का ये आईपीओ रहने वाला है, जिसमें से 4000 करोड़ का दोस्तों ओएफएस है और 1000 करोड़ का ये फ्रेश इशू हो सकता है, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशन है। आप देख सकते हैं fresh issue of shares up to 1000 crore and an offer for sale component of 4000 crore. Blackstone will dilute its stake as part of the share sale. तो अब let's see यहाँ पर कब जाकर डेट्स निकल कर आती है, बट हाँ अप्रूवल जो है वो मिल चुका है। पहले दोस्तों उन्होंने पेपर्स फाइल किए थे बट उसको आ, हम कह सकते हैं एक्सेप्ट नहीं किया गया, वापस से दोस्तों फ्रेश डॉक्यूमेंट्स डाले गए और अब उसको एक्सेप्ट कर लिया गया। अब now let's see क्या होता है, इस पर किस तरीके का प्राइस बैंड आता है वो सब हमको आने वाले दिनों में पता चलेगा। बट हाँ इनका आईपीओ आने वाला है इस प्रकार का अब पूरी तरह से क्लैरिटी हमको मिल गई है। बाकी दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने Video देखा है तो Video को लाइक और बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आपका एक लाइक काफ़ी मोटिवेट करता है, तो छोटा सा आपका समय लूंगा, सिर्फ आप Video को लाइक कर दीजिए जल्दी जल्दी। अब चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर और आगे कौन से स्टॉक्स के ऊपर बात। अब देखिए एक्साइड आज काफ़ी ज़्यादा बढ़िया करता हुआ नजर आया, ऑलमोस्ट दोस्तों फिफ्टी फोर रुपीज़ एक दिन में शेयर चला है, तीन सौ पचहत्तर रुपये पचासी पैसे पे क्लोजिंग आई है, सोलह सत्रह परसेंट दोस्तों एक दिन में आपको एक्साइड इंडस्ट्री चलता हुआ नजर आया। ऑलमोस्ट देखिए थ्री एटी थ्री का आज का हाई था और क्या धमाकेदार तेजी हमको देखने को मिली। वैसे अगर आप एक्साइड को देखेंगे तो पिछले पाँच साल में ये शेयर बिल्कुल ठंडा रहा है, मात्र सत्तर परसेंट के रिटर्न है। पिछले एक महीने में आज की तेजी निकाल दो तब भी कुछ मूव नहीं, लास्ट छः महीने में ठीक ठाक चला बट कोई बहुत बड़ा तेजी नहीं। लेकिन अब दोस्तों फिर शेयर चलता हुआ नजर आ रहा है। वैसे अगर आप एक्साइड को लॉन्ग टर्म में देखेंगे तो कंपनी ठीक है पाँच हज़ार तीन सौ पचपन परसेंट के रिटर्न दिए, बट आज एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल को दोस्तों शेयर ने क्रॉस किया है, उन लेवल को क्रॉस किया है जिन लेवल को ये क्रॉस नहीं कर पाता आसानी से। और क्यों क्रॉस किया है, खबर क्या है?
खबर यह है कि दोस्तों एक बड़ी एमओयू साइन की गई है। जी हाँ, South Korean auto major Hyundai Motors HMC जो है और किया कॉर्पोरेशन, उन्होंने 8 अप्रैल को अनाउंस किया है कि उन्होंने पार्टनरशिप की है एक्साइड एनर्जी सॉल्यूशंस के साथ for electric vehicle battery localisation in India. जी हाँ, ये अपने आप में देखिए बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है बिकॉज इनको ह्युंडई का भी मिलेगा और किया का भी मिलता हुआ नजर आएगा और इनको ये बैटरी जो localisation, electric vehicle battery localisation है उसके ऊपर काम करते हुए नजर आएंगे। एंड नो डाउट देखिए इसके कारण ही आज हमको इतनी बड़ी तेज़ी जो है वो देखने को मिली है। ऑलमोस्ट दोस्तों ये जो ह्युंडई मोटर और किया है ये एम करते हैं कि ईवी बैटरी प्रोडक्शन करें, specifically focusing on lithium iron phosphate जो एलएफपी सेल्स है उसके ऊपर इनका काम है। सो I think ये अपने आप में देखिए इनके हाथ में काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट लग चुका है क्योंकि दो बड़ी कंपनीज के पास प्रोजेक्ट जो प्रोजेक्ट है वो इनको मिला है। तो नो डाउट इसके कारण शेयर काफ़ी फोकस में रहेगा ही रहेगा। और आज आप देख सकते हैं जिस प्रकार की तेज़ी हुई है उसके कारण इस प्रकार का दमदार मूव भी देखने को मिला। तो मार्केट भी इस खबर को नो डाउट काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिवली ले रहा है। इसके बाद Info Edge, Info Edge भी काफ़ी बढ़िया किया, आज ऑलमोस्ट दस परसेंट शेयर चला है। वैसे तो देखिए आज भी दमदार तेज़ी देखने को मिली और दिन के हाइस के करीब जाकर बंद हुआ है। सिक्स टू फोर थ्री का आज का हाई था और सिक्स टू टू फोर पे जाकर क्लोजिंग दिया है। इतनी बड़ी तेज़ी Info Edge में आई क्यों? क्योंकि दोस्तों कंपनी ने अपडेट दिया था। कंपनी ने अपडेट क्या दिया? कंपनी ने ये अपडेट दिया था कि इनका क्यू फोर का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी दमदार रहता हुआ देखने को मिला। जो कंपनी के स्टैंड अलोन बिलिंग्स है वो five point four eight percent Y Y बढ़ते हुए नजर आए almost two four nine five crore पर। इसके कारण दोस्तों यहाँ पर स्टॉक जो है वो आपको इतना तेज़ी दिखाता हुआ नजर आया। तो ये जो क्यू फोर अपडेट आया उसके कारण दोस्तों आज हमको इस प्रकार की दमदार तेज़ी देखने को मिली और शेयर इस प्रकार का दमदार अपमूव दिखाया है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.